हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट EVS के वीक नंबर 19 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है lesson 11 SUNITA IN SPACE। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, read the given questions carefully. दिए गए क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िए and pick out the right answer और सही आंसर बताइए। तो बच्चों क्वेश्चन है, which transport is use to go into the space. Space में जाने के लिए किस ट्रांसपोर्ट का यूज़ किया जाता है? तो बच्चों ऑप्शन है बस, एरोप्लेन, स्पेसशिप। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, स्पेसशिप का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है विथ है which celestial body of figure twinkles at night. रात में कौन सी सेलेस्टियल बॉडी जो है वो चमकती है, टिमटिमाती है? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है सन, मून, स्टार्स। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, स्टार्स, यानी कि तारे रात में टिमटिमाते हैं। नेक्स्ट है ड्यूरिंग विच नाइट, किस रात में we can see the full complete moon, हम पूरा चाँद देखते हैं। तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है दूज, मून और न्यू मून। तो बच्चों कब देखते हैं हम फुल मून, जिसे हम पूर्णिमा कहते हैं। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। नेक्स्ट है who is the first Indian to go into the space, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय कौन हैं? तो बच्चों ऑप्शन है कल्पना चावला, राकेश शर्मा, सुनीता विलियम्स। तो बच्चों आंसर है option number second, Rakesh Sharma. अब है बच्चों question number two, you have must visited your relatives palace. आप जो है अपने रिलेटिव्स के घर गए होगे। थिंक एंड आंसर। अब आपको सोचकर बताना है what differences did you observe from your place. आप अपने स्थान पर, आपने अपने स्थान से वहाँ पर क्या जो है डिफरेंसेस ऑब्जर्व किए। Write your experience about the differences. अब बच्चों आप जो है उन अंतर के बारे में अपने अनुभव को लिखेंगे। You can show the differences by making a drawing as well. आप जो है बच्चों उन अंतर को ड्राइंग के द्वारा भी बनाकर शो कर सकते हैं। तो बच्चों आंसर है when we go to our relatives place, जब हम अपने रिश्तेदार के घर जाते हैं, we see the difference in the speech, तो हम वहाँ की भाषा में, फूड खान पान में, ड्रेस वेशभूषा, लिविंग स्टाइल रहन सहन में, स्ट्रक्चर ऑफ द हाउसेज घरों की बनावट, स्ट्रीट्स गलियों, रोड सड़कों, ट्रीज पेड़ पौधों एंड एग्रीकल्चर एटसेट्रा और कृषि आदि में अंतर देखते हैं।
अब है बच्चों question number three, carefully observe your locality. आप जो है अपने मोहल्ले को जो है बहुत ध्यान से देखेंगे and make a map of your colony और स्ट्रीट, और अपनी स्ट्रीट यानी कि गली या फिर कॉलोनी का मैप बनाएंगे। Trace your house in map and colour it, और बच्चों उस मैप में आप अपने हाउस की जो स्थिति है, लोकेशन है, उसे किसी भी कलर के द्वारा फिल करके दिखाएंगे। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर ये मैप है, तो इसमें बच्चों पहले डायरेक्शन है east, west, north and south. तो बच्चों ये जो है मेरी कॉलोनी का मैप है, इसमें मेरा घर बच्चों यहाँ पर है, इसे रेड कलर से यहाँ पर लोकेट किया गया है। तो आप भी इसी तरीके से अपने मैप में अपने घर की स्थिति को लोकेट करेंगे किसी भी कलर के द्वारा। अब क्वेश्चन है observe the given picture carefully, दी गई पिक्चर को ध्यान से ऑब्जर्व करिए एंड राइट योर ऑब्जर्वेशन, और अपने ऑब्जर्वेशन लिखना है आपको कि आपने इसमें क्या देखा। तो बच्चों आंसर है this scene is of night, ये जो सीन है बच्चों कब का है, रात का है। The moon is visible in the sky, आकाश में क्या दिखाई दे रहा है, चांद दिखाई दे रहा है। Many stars are visible in the sky, आकाश में बहुत सारे तारे दिखाई दे रहे हैं। In the picture there is a mountain on which the light is falling, picture में जो है एक माउंटेन आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो है रोशनी दिखाई दे रही है। अब क्वेश्चन है if you get a chance to go into the space, यदि आपको स्पेस में जाने का एक अवसर मिले, make a list of objects, तो आप उन ऑब्जेक्ट्स की एक लिस्ट बनाएंगे which you will want to take with you in space, जिन्हें आप स्पेस में अपने साथ ले जाना चाहेंगे। तो बच्चों आंसर है if I get a chance to go to space, यदि मुझे स्पेस में जाने का अवसर मिलता है, I will take food packets, तो मैं अपने साथ फूड पैकेट्स ले जाऊंगा, टू बी एटन खाने के लिए, इन स्पेस अंतरिक्ष में, पेंसिल पेपर, वाटर पैकेट्स पानी के पैकेट्स, मेडिसिन दवाइयाँ, सम क्लॉथ्स एटसेट्रा और कुछ कपड़े आदि। अब बच्चों क्वेश्चन है the stars are visible only at night, तारे जो है केवल रात में दिखाई देते हैं, थिंक एंड आंसर क्यों। तो बच्चों आपको सोचकर आंसर बताना है। तो आंसर है there is no sunlight in the night, रात में सूर्य की रोशनी नहीं होती है, ड्यू टू विच और जिसके कारण the stars are visible only at night, जो तारे हैं वो रात में ही केवल दिखाई देते हैं। Life skill, global warming. Global warming is the increase in earth's average temperature over a period of time. समय के साथ पृथ्वी के औसत टेम्परेचर में वृद्धि को ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। Our earth has an atmosphere around it, हमारी पृथ्वी के चारों तरफ एक वातावरण होता है, which is made up of many gases, जो कि कई गैसों के द्वारा बना होता है। Green house effect has been caused by increase level of carbon dioxide and pollutants. Green house effect जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य प्रदूषकों के बढ़ती हुई लेवल के कारण बढ़ा है। They cause over heating of the earth, वे जो है पृथ्वी के अधिक ओवर हीटिंग होने का कारण है। It has a very bad impact on our environment, इसका जो है हमारे एनवायरनमेंट पर बहुत ही बुरा इफेक्ट पड़ा है। Global warming can be checked if we take concrete steps towards saving our environment. Global warming को रोका जा सकता है यदि हम अपने एनवायरनमेंट के प्रति कुछ स्टेप्स, कुछ कदम बढ़ाएं। Nature can survive without us, प्रकृति हमारे बिना जीवित रह सकती है। But we can not survive without nature, लेकिन हम प्रकृति के बिना जीवित नहीं रह सकते। अब है बच्चों activities for students. Activity 1 है मेक एनी अर्थ क्राउन। बच्चों यहाँ पर आपको कोई भी पृथ्वी का मुकुट बनाना है। Click your picture wearing it, और इसे पहनकर पिक्चर क्लिक करनी है and share with your teacher, और अपने टीचर के साथ इसे शेयर करना है। तो बच्चों आप देख सकते हैं, आप इस तरीके से अर्थ क्राउन बना सकते हैं। Activity 2, your own beautiful earth with any form of hand painting. बच्चों यहाँ पर आपको अर्थ के किसी भी फॉर्म का, किसी भी हैंड पेंटिंग के द्वारा अर्थ की पिक्चर बनानी है। तो बच्चों आप इस तरीके से हैंड पेंटिंग के द्वारा अर्थ की पिक्चर बनाएंगे। नेक्स्ट है 10 ways are given below by which you can save your mother earth. नीचे जो है 10 तरीके दिए गए हैं जिसके द्वारा आप अपनी मदर अर्थ को बचा सकते हैं। फॉलो these ways yourself, आप इन्हें स्वयं भी फॉलो करेंगे एंड मोटिवेट योर फ्रेंड्स, और अपने फ्रेंड्स को मोटिवेट करेंगे एंड फैमिली और परिवार के सदस्यों को टू फॉलो दीज, इन्हें फॉलो करने के लिए as well more and more. Turn off the lights, lights को टर्न ऑफ रखें जब यूज़ ना हो। रिसाइकिल, चीज़ों को रिसाइकिल करके यूज़ करें। सेव लेफ्ट ओवर्स, जो चीज़ें बच जाती हैं उन्हें सेव करें। Be nice to the worms, कीड़ों के प्रति अच्छा व्यवहार करें। शेयर अ बुक, अपनी किताबों को दूसरों के साथ शेयर करें। प्लांट अ ट्री, पौधा लगाएं। Use both sides of the paper, paper के दोनों साइड्स का यूज़ करें। सेव वाटर, पानी को बचाएं। क्लीन अप ट्रैश, जो ट्रैश है उसे साफ करें। कीप योर माइंड कूल, अपने मस्तिष्क को, अपने दिमाग को ठंडा रखें। संस्कार शाला, laziness is man's biggest enemy, आलस मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु होता है। Hard work is the biggest friend, और कठिन परिश्रम मनुष्य का मित्र होता है। फूड एंड ड्रिंक में आज आप लेंगे include raw vegetables and salads etcetera in your daily routine. आप अपने डेली रूटीन में कच्ची सब्जियां और सैलड्स लेंगे। एक्टिविटी में decorate your room and house with your family members, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ आप अपने कमरे को और घर को डेकोरेट करेंगे, सजाएंगे। गेम में do yoga with your siblings and parents for at least 30 minutes a day. आप अपने बहन भाई और माता पिता के साथ एक दिन में कम से कम 30 मिनट तक योगा करेंगे। डेली रूटीन में बच्चों आप Include the following habits in your daily routine. कुछ यहाँ पर हैबिट्स दी गई हैं जिन्हें आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे, शामिल करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। Take a bath daily. रोजाना नहाएं। Drink plenty of water and eat a balance diet. पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं और संतुलित आहार लें। Avoid touching your face. अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently. और अपने हाथों को नियमित रूप से धोएं। Complete your homework on time. और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.